रूस यूक्रेन युद्ध के कारण गेहूँ निर्यात में रिकॉर्ड बना सकता है भारत, किसानों को भी होगा फायदा, एमएसपी से अधिक गेहूं का भाव मंडियों में चल रहा है। किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम गेहूं के निर्यात के बारे में बात करेंगे। जैसा कि रूस यूक्रेन युद्ध के कारण भारत गेहूं के निर्यात में नई ऊंचाइयों को छू सकता है और इस साल भारत से कई देशों में गेहूं का निर्यात किया जा सकता है। मंडियों में गेहूं का भाव एमएसपी से ऊपर चल रहा है, जिससे किसानों को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल रहा है। अगर गेहूं का निर्यात होता है तो और भी गेहूं की कीमतों में उछाल आ सकता है। इस वीडियो में हम गेहूं के निर्यात के बारे में बात करेंगे। आंकड़ों के अनुसार हम बात करेंगे कि किन देशों में गेहूं का निर्यात हो सकता है, निर्यात की क्या मात्रा रहने वाली है और कब से निर्यात की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हम जब भी नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपको नोटिफिकेशन के द्वारा जानकारी मिल जाए। जैसा कि किसान भाइयों, गेहूं के भाव में लगातार तेजी आ रही है और गेहूं का भाव एमएसपी मूल्य से भी ऊपर मंडियों में अब चलने लग गया है। किसान भाइयों, गेहूं के भाव में जो बढ़ोतरी हुई है वो कई सालों का रिकॉर्ड तोड़ती हुई नजर आई है, क्योंकि किसान भाइयों लगातार गेहूं की कीमतों में उछाल मंडियों में देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों, माना जा रहा है कि रूस यूक्रेन युद्ध के कारण उत्पन्न हुई स्थिति के चलते भारत गेहूँ निर्यात में नया रिकॉर्ड बना सकता है। युद्ध शुरू होने से पहले इस बार गेहूँ के निर्यात के आंकड़े काफ़ी बेहतर है। भारत पहले ही यानी कि इस वित्तीय वर्ष के दौरान अप्रैल जनवरी के बीच में 60 लाख मीट्रिक टन गेहूँ का निर्यात कर चुका है और अगर आगे भी यह प्रक्रिया जारी रहती है तो गेहूँ के निर्यात में और भी बढ़ोतरी हो सकती है। जैसा कि विश्व में रूस और यूक्रेन 30% गेहूँ का निर्यात करते हैं, वहाँ पर युद्ध की स्थिति के कारण निर्यात पूरी तरह से बंद है। भारत में गेहूँ का अटूट भंडार है। भारत गेहूँ उत्पादन में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। भारत में बड़े पैमाने पर गेहूँ का निर्यात निर्यात होने की संभावना बन रही है, क्योंकि भारत में गेहूँ का कई सारा भंडार माना जाता है। अप्रैल जनवरी के बीच 60 लाख मीट्रिक टन गेहूँ का निर्यात भारत कर चुका है। निर्यातकों का मानना है कि इस वित्तीय वर्ष के आखिर तक भारत गेहूँ का निर्यात 75 से 80 लाख मीट्रिक टन तक पहुँचा सकता है, जो कि अब तक का सबसे उच्चतम स्तर होगा। जैसा कि किसान भाइयों, एमएसपी से ऊपर गेहूं की कीमतें चल रही है और अगर निर्यात होता है तो इससे गेहूं के भाव में और तेजी बन सकती है। अब बात करते हैं कि किन किन देशों में भारत गेहूं का निर्यात कर सकता है, तो मिस्र, इजराइल, ओमान, नाइजीरिया और दक्षिण अफ्रीका ने भारत से गेहूं आयात के लिए ऑर्डर भेजा है, यानी कि इन देशों से भारत में गेहूं की मांग आई है। अगर इन देशों में निर्यात होता है तो इससे गेहूं के भाव में ज़बरदस्त उछाल आ सकता है। किसान भाइयों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर में गेहूं की डिमांड लगातार बढ़ रही है। कई देशों में गेहूं की कमी नज़र आ रही है। ऐसे में गेहूं का निर्यात भारत से किया जा सकता है। चीन, तुर्की और ईरान जैसे देशों के साथ भी गेहूं के निर्यात को लेकर बात चल रही है, लेकिन अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है कि किन देशों में गेहूं का निर्यात होगा और निर्यात की कितनी मात्रा होगी। जैसे ही गेहूं के निर्यात से संबंधित हमें जानकारी मिलती है, हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तो किसान भाइयों, ये थी गेहूं के निर्यात से संबंधित जानकारी। यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।